महराष्ट में जलद ही विधान सभाज़ चुनाव होनी वाली हैं और शेत्रे दलों के निताओं से मुलकात की, हमने हित्धारकों, डी-म, पुलिस सायुक्त और डी-जी-पी से भी मुलकात की उन्होंने बताया कि हमने बे-एस-पी, आप, कॉंग्रेस, M.N.S., N.C.P., B.J.P. और शेफ सेना समेट कुल 11 राजयतिक दलों के निताओं से मुलकात की है उन्होंने हमें चुनाव की तारीखों की घोशना करने से पहले दीवाली, देव दिवाली और छट पूज़ा जैसे तेयोहारों पर विचार करने के लिए कहा मुख चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा कि लोकतंत्र में सभी की भागिदारी जरूरी है Now I give you the overview of polling stations in the state of Maharashtra तो 8,186 polling stations हैं पूरे महारास्टा में It's a big state and of which 42,585 are urban booths and 57,600 are rural booths This also is very peculiar to Maharashtra that number of urban booths and rural booths are almost almost in I mean urban booths are also quite high otherwise rural area booths are more in many states but because of the urbanization Maharashtra has 42,558 urban booths और इससे हमें बहुत challenges भी हैं हमारे सामने जिसका मैं जिकर आगे करूंगा आप से हम webcasting करेंगे minimum 50% booths पर लेकिन इसी meeting में हमने directions दी हैं कि urban area में ताकि हम lines का management better कर सकें और कोई भी अगर उस जगह में कमी है उसको live control room से देख सकें इसके लिए शहरी area हों में हम कोशिश करेंगे कि हम लगबग 100% booths पर CCTV coverage करें और rural area में भी 50% से ज़्यादे बढ़ा के करें जो कि interior most areas हैं ताकि वहां के बारे में भी जानकारी मिल सकें कुछ booths को हमारे persons with disability manage करेंगे this also is a tool which we want to use for empowerment of women and for empowerment of persons with disability and also the youth booth तो 350 booth ऐसे होंगे जो सिर्फ youth manage करेंगे youth means जो लोग अभी तुरंत appoint हुए हैं government में government servants हैं उनको appoint वो लगाएंगे 299 booth PWD managed होंगे और 388 booths only women and we will attempt that even the security forces which are outside that booth or in and around that booth will also be women so it's a hundred percent women managed booth so that is also a statement that is also a root tool of empowerment which we want to use इतना ही नहीं राजीव कुमार ने महराष्ट में सोचल मीडिया पर फर्जी ख़वरों के खिलाफ शनिवार को करवाई का आदेश दिया सूत्रों ने ये जानकारी दी राज में साल के अंत में विधान सभाचुनाव होने हैं CEC ने चुनावाई तग्यानेश कुमार और SS संधू के साथ महराष्ट में चुनावी तयारों की समिख्षा की और राज पुलिस के अधिकारियों को 2024 के लोग सभाचुनाव की दोरान दर्ज के गए चुनावी अपराज से जुड़े मामलों की जाच तेज करने के भी आदेश दिये हैं NBT Online के पार्ट